दोस्तों मैं आपका नीलेश पिया बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका SUPERFASTCLASSES यूट्यूब चैनल पे। आ, दोस्तों आज की इस वीडियो में आ, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हो, मैं आपको पढ़ाऊंगा जो आप लोग का एनसीईआरटी का class 10 का सेकंड चैप्टर है अम्ल क्षारक एवं लवण, उसके सारे के सारे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। और आप समझ सकते हो आप लोग के board exam के लिए आ, ये क्वेश्चन कितने इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इस बार आप लोग के board exam में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भर भर कर आने वाले हैं। आ, तो मैं आपके साइंस ही नहीं आ, अलग सब्जेक्ट का भी चैप्टर वाइज आपका करा रहा हूँ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। इससे पहले मैं अगर साइंस की बात करूँ तो फर्स्ट चैप्टर जो आप लोग का है यानी रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण, उसका सारा का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दिया है। तो चलो इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का यानी अम्ल क्षारक एवं लवण का सारा का सारा इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, जितना भी एक एक को हम लोग डिटेल में समझते हैं। और आ, बाकी कहूँगा अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर और ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना, जिससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ उसकी जानकारी आपको हो जाए। तो चलो शुरू करते हैं।
ओके, तो आप स्क्रीन पे फर्स्ट क्वेश्चन देख सकते हो। यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है आ, कि क्षारीय विलयन में फिनोल्फथलीन सूचक का रंग होता है। और देखो इधर मैंने मेंशन कर दिए, ये आपके बोर्ड परीक्षा 2015 में पूछा गया था प्रश्न। तो इधर आ, देखो जब जब ये प्रश्न पूछे गए इधर मैंने साइड में मेंशन कर रखा है, तो बार बार मैं इस चीज को नहीं बोलूंगा। ठीक, देखो क्वेश्चन है कि क्षारीय विलयन में फिनोल्फथलीन सूचक का रंग होता है, आ, गुलाबी, पीला, नीला या रंगहीन। तो देखो इसका सही जो ऑप्शन है वो है गुलाबी। जो फिनोल्फथलीन सूचक होता है इसका जो क्षारीय विलयन होता है उसमें रंग गुलाबी होता है। ठीक, ये याद करने वाली चीज है, आप इसको डायरेक्टली याद रखिएगा। सेकेंड है यहाँ पे क्वेश्चन कि H two S O four, इस H two S O four क्या है, जो H two S O four होता है ये होता है सल्फ्यूरिक अम्ल यानी तेजाब का फार्मूला। ठीक है, कि जलीय विलयन का पीएच मान होगा। ओके, इसके जलीय विलयन का पीएच मान क्या होगा? आ, भाई H two S O four क्या है? आ, तेजाब, ये एक अम्लीय है क्योंकि यहाँ H प्लस आयन है तो यह अम्लीय है। तो अम्ल देखो जो अम्ल होता है उसका पीएच मान क्या होता है, आप सब लोग जानते हो कि अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है और आ, जो आ, मतलब क्षार होते हैं, ठीक है, उनका पीएच मान सात से अधिक होता है और जो उदासीन होते हैं उनका पीएच मान बिल्कुल सात होता है एग्जैक्टली। तो यहाँ पे हम लोग का शून्य है तो गलत है, सात गलत है, सात से कम ये ऑप्शन सही है और ये सात से अधिक ये तो गलत हो जाएगा क्योंकि सात से अधिक आ, जो आ, मतलब पीएच मान होते हैं वो क्षार के होते हैं, लेकिन H two S O four क्षार नहीं है, क्या है, आ, अम्ल है, तो अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। चलो अगला प्रश्न यहाँ थर्ड नंबर देख सकते हो कि क्षारीय विलयन का पीएच मान है, तो भाई अम्लीय विलयन का पीएच मान सात से कम, क्षारीय विलयन का सात से अधिक हो जाएगा, ये डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, और एग्जैक्टली सात किसका होता है, तो जो उदासीन होते हैं उनका होता है। ठीक है, एक तरह से आप लवण का बोल सकते हैं।
चलो अगला है तीसरे के बाद चौथा नंबर प्रश्न, यहाँ पे देख सकते हो, कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है, इसका पीएच संभवतः क्या होगा। देखो यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है चौथे क्वेश्चन में, ठीक है, कि यहाँ क्वेश्चन क्या है कि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है। भाई लाल लिटमस को नीला कौन करता है, इस बात को आपको ध्यान देने वाली जरूर मतलब है ये चीज यहाँ पे। तो देखो लाल लिटमस को जो नीला करता है वो क्षार करता है, ठीक है। क्षार क्या करता है कि लाल लिटमस पेपर को नीले में बदल देता है। तो और क्षार का पीएच मान यहाँ देखो, पीएच हमें पूछ रहा है, पीएच संभवतः होगा, तो पीएच भाई क्षार का तो सात से अधिक ही होगा। तो यहाँ पे देखो ये फर्स्ट ऑप्शन गलत है, सेकंड भी गलत है, ये भी गलत है, ये ऑप्शन सही है, क्योंकि कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर रहा है, इसका मतलब कि वह विलयन कैसा है, क्षारीय है, तो उस विलयन का पीएच मान सात से अधिक ही होगा अगर क्षारीय है तो, तो ये डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं पांच नंबर, एक विलयन का पीएच मान पांच है, यह विलयन है। भाई आ, कितनी बार हम लोग पढ़े इसको, वो अम्लीय होगा, जिसका पीएच मान सात से कम होगा वो अम्लीय होगा, सात से अधिक होगा तो वो क्षारीय होगा। ओके, उसके बाद अगला प्रश्न, एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है। देखिए वहां पे हमने पीछे इसका उल्टा प्रश्न देखा था, लाल को नीला कर रहा था, यह नीले को लाल कर देता है, इसका पीएच मान होगा। देखिए यहाँ पे इसका सही ऑप्शन जो होगा ये फर्स्ट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि देखिए नीले लिटमस पेपर को लाल कौन करता है, मतलब देखिए एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, उसका पीएच मान होगा। वह विलयन जो होगा ना वो अम्लीय होगा, क्योंकि अम्लीय विलयन ही क्या करेगा कि नीले को लाल में बदल देगा, ठीक है, नीले लिटमस पेपर को लाल में बदल देगा। इसको आप लोग याद रखिएगा। ये दोनों क्वेश्चन जो अभी हमने एक ये पीछे देखा ये वाला और ये एक ये वाला, दोनों काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग के एग्जाम में डायरेक्टली देखने को मिल सकते हैं। तो इसका देखो एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, तो भाई ये कौन करता है, अम्लीय विलयन नीले को लाल करता है, तो अम्लीय विलयन का पीएच मान संभवतः यहाँ पे बोल रहा है कि होगा। तो भाई आ, इस अम्लीय विलयन हमें एग्जैक्टली तो मालूम नहीं है कि कौन सा विलयन है, नहीं तो उसका एग्जैक्टली हम लोग मतलब देखते कि उसका पीएच मान क्या होता है। तो यहाँ पे हमें केवल डायरेक्टली ट्रिक नहीं लगाना है। तो भाई हम ऐसे कह सकते हैं कि हाँ जो भी अम्लीय विलयन होते हैं उनका पीएच मान सात से कम होता है, तो इसमें सात से कम ऑप्शन कहाँ है, तो ये है, और ये तो सब गलत है, ये गलत है, ठीक, तो ये फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। चलो अगला प्रश्न, यहाँ पे सात नंबर प्रश्न देख सकते हो। सात नंबर प्रश्न क्या है कि शुद्ध जल का पीएच मान है। ओके, जो शुद्ध जल होता है उसका पीएच मान क्या होता है, ये सातवां प्रश्न है। तो देखो शुद्ध जल को एक तरह से उदासीन माना जाता है, इसका पीएच मान सात होता है, ये सिंपली याद रखिएगा। 2019, 20 और 22 अभी भी रिसेंटली जो आप लोग का एग्जाम हुआ था उसमें भी यह प्रश्न पूछ चुका है। अगला प्रश्न है, काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। देखो क्या है कि ten to the power minus six mole H C L विलयन का पीएच मान होगा। ओके, हमें क्या दे कि एक विलयन है HCl, HCl क्या है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का फार्मूला होता है HCl, ठीक है। इसका हमें सांद्रता दिया है, कितना दिया है, ten to the power minus six mole, ठीक है। और हमें इसका पीएच मान पूछ रहा है। देखो यहाँ पे ऐसे मतलब इसको तो आ, मतलब सॉल्व करने का एक फार्मूला होता है, उस फार्मूले के आधार पे सॉल्व करते हैं, लेकिन मैं उस पर नहीं जाऊंगा। आपको इसको मैं एक ट्रिक के माध्यम से बता दूं, क्योंकि ये क्वेश्चन काफी कॉम्प्लिकेटेड होता है। अगर कहीं पे यहाँ ten to the power minus six, जैसे यहाँ पे आ, ये ten to the power minus six mole यहाँ सांद्रता दिया है विलयन का, और विलयन अगर अम्लीय हो, अगर विलयन अम्लीय हो तो यहाँ पे ध्यान देना ये जो ऊपर घात होगी ना ऊपर, यही आंसर हो जाएगा। यानी देखो निगेटिव में घात होगी लेकिन पॉजिटिव आंसर होगा, तो सिंपल यहाँ पे आप ट्रिक के अनुसार इसको मार देना। और अगर विलयन यहाँ पे जैसे HCl था, अगर कोई मतलब जैसे क्षारीय विलयन हो जैसे NaOH जिसमें मतलब हाइड्रोक्सिल आयन OH हो, ठीक है, अगर विलयन क्षारीय हो तो उसको मतलब जो भी घात रहे उसको 14 में से घटा देना और जो यहाँ पे आएगा वही आंसर होगा। इससे रिलेटेड क्वेश्चन अभी आगे मिलेगा, इसको करेंगे, ठीक। तो अम्लीय विलयन है ना, तो सिंपली जो घात है वही आंसर हो जाएगा। चलो अगला हम लोग देख लेते हैं। अगला 9 नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन उदासीन घोल के लिए असत्य है। ओके देखिए उदासीन घोल के लिए असत्य है, हमें क्या करें, उदासीन घोल, उदासीन घोल, और उसके लिए कौन सा कथन असत्य हमें कथन छांटना है, ठीक है। अब देखो हाइड्रोजन आयन H प्लस के सांद्रण का मूल्य ten to the power minus seven mole प्रति लीटर। अब देखो यहाँ पे हमें क्या दिया है कि हाइड्रोजन आयन का हमें सांद्रण दिया है यानी सांद्रता दिया और ten to the power minus seven mole दिया है, तो इसका पीएच मान क्या हो जाएगा, इसका पीएच मान हमें अगर सांद्रता दिया है विलयन का तो पीएच मान अभी मैंने बताया कि जो घात में होता है वही आंसर हो जाता है। अगर H प्लस आयन दिया हो तो तो यहाँ पे सात पीएच मान हो जाएगा इसके अनुसार, फर्स्ट क्वेश्चन के अनुसार। सेकेंड है हाइड्रोक्सिल आयन, देखिए OH दिया है, ठीक है, के सांद्रण का मूल्य हमें दिया है ten to the power minus seven mole प्रति लीटर। तो यहाँ पे देखो ten to the power minus seven दिया है, तो मैंने अभी बताया कि अगर हाइड्रोक्सिल आयन आ जाए तो आप उसको चौदह में से घटा दीजिएगा, तो चौदह और ये आप सात उसमें से घटा दीजिए तो सात बचेगा, ठीक है, और यही आपका आंसर मतलब पीएच मान हो जाएगा उस आ, मतलब जो भी विलयन हो उसका। तो यहाँ पे भी पीएच मान सात आ रहा है, ठीक है, ओके। यहाँ पे देखो पीएच का मान शून्य होगा, क्या है, पीएच का मान शून्य होगा और यहाँ पीएच का मान सात। अब देखो यहाँ पे ये तीनों ऑप्शन बिल्कुल राइट है एक उदासीन विलयन के लिए, लेकिन ये उदासीन विलयन के लिए बिल्कुल गलत है, क्योंकि उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है, यहाँ पे भी पीएच मान सात आ रहा है, यहाँ पे भी पीएच मान सात आ रहा है, यहाँ पे भी पीएच मान सात है, यानी तीन ऑप्शन सही है लेकिन ये एक ऑप्शन गलत है। और यहाँ हमें देखो असत्य कथन ही छांटना था, तो ये हम लोग का एग्जैक्टली राइट ऑप्शन हो जाएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक। देखो ये तो कथन आपके मतलब ऑप्शन के मतलब आ, मतलब ऑप्शन के नहीं, मतलब एग्जैक्टली बिल्कुल ट्रू है, लेकिन आ, प्रश्न के अनुसार ये हम लोग का मतलब सही होगा, ठीक। चलो अगला हम लोग देख लेते हैं नौ के बाद दस नंबर प्रश्न। एक विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन यानी OH आयन, ठीक है, आ, का सांद्रण हमें दिया है one into ten to वन इंटू यानी वही वन गुणे दस घाते माइनस बारह मोल प्रति लीटर इस विलयन का पीएच मान होगा। अब देखो यहाँ पे अगर मैं तुमको केवल ये ट्रिक बता देता कि हाँ यहाँ पे जो घात है वही आंसर होगा, तो यहाँ पे आप मतलब कहीं ना कहीं इस पे या इस पे ट्रिक करते, मैंने बताया कि प्लस में होता है तो आप लोग इस पे ट्रिक करते, तो आप लोग यहाँ पे अगर ऐसा कर देते तो ये क्वेश्चन आपका बिल्कुल गलत हो जाता। मैंने बताया कि कहीं अगर हाइड्रोक्सिल आयन कह दे, हाइड्रोक्सिल आयन यानी OH, ठीक है, और आ, आ, मतलब अगर ऐसा बोल दे हाइड्रोक्सिल आयन, तो आपको क्या करना है कि जो ये घात है उसको 14 में से घटा देना है। तो 14 में से 12 आप घटाओगे तो कितना बचेगा, दो बचेगा। तो यहाँ पे आपका इसका दो आंसर बिल्कुल राइट होगा, 100% ये ऑप्शन सही होगा। ठीक, तो इस चीज को आपको ध्यान देना है थोड़ा हाइड्रोक्सिल आयन में और हाइड्रोजन आयन में। क्लियर, हाइड्रोजन आयन में यानी जो H प्लस है यानी अम्लीय है उसमें तो सिंपल जो घात है वही आंसर हो जाएगा पॉजिटिव में, ठीक है। लेकिन अगर OH आयन दिया है यानी हाइड्रोक्सिल आयन दिया है हाँ, तो उसको क्या करना है कि आपको 14 में से घटा देना है और घटाने के बाद जो बचेगा वही आंसर होगा, यानी वही उसका पीएच मान होगा। चलो अगला प्रश्न 10 के बाद 11 नंबर देख लेते हैं कि सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या होती है। ओके, जो हम लोग का 11 नंबर प्रश्न है, यहाँ पे देखो हमें सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल क्या होता है, देखो H two S O four यही होता है सल्फ्यूरिक अम्ल, इसको तेजाब भी बोला जाता है। इसमें बोला है कि अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की संख्या है, अम्लीय जो हाइड्रोजन परमाणु उनकी संख्या क्या है, देखो H प्लस क्या डिनोट करता है, अम्ल, मतलब ये डिनोट करता है जिस भी विलयन में रहता है ये डिनोट करता है कि वो विलयन अम्लीय है। तो इसमें अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या H two S O four में कितनी है, यहाँ पे H2 देख सकते हो, H2 लिखा है यानी दो है, सिंपल, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। चलो 11 के बाद 12 नंबर प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पे 12 नंबर प्रश्न है कि कोई विलयन अंडे के पीसे हुए कवच से अभिक्रिया कर एक गैस उत्पन्न करता है जो चूने के पानी को दूधिया कर देती है, इस विलयन में क्या होगा। और ये एनसीईआरटी के आप लोग के बुक में प्रश्न मतलब दिया हुआ है। देखो यहाँ चूने के पानी को दूधिया कर देते हैं, सिंपली आपको यहाँ पे याद रखना है जो ये क्वेश्चन नंबर 12 है, ठीक है, इसको सीधे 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 आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर बारह को, ठीक है। वो क्या होगा आपका इसका आ, सही ऑप्शन, देखिए, देखो इसको आप रिएक्शन कराकर भी चेक कर सकते हो, लेकिन आपको सीधे सीधे आपको याद रखना कि HCl जो होता है यानी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल इसको बोलते हैं, ये क्या करता है कि जो चूने का पानी होता है ना उसको दूधिया कर देता है सिंपली, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। उसके बाद तेरह नंबर प्रश्न देख लेते हैं, निम्न में अम्लीय लवण है। ओके, अम्लीय लवण कौन सा है, तो देखो अम्लीय अम्ल जहां आ गया यानी वहां H प्लस आयन आएगा, तो देखो इसमें H प्लस आयन नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं, तो ये तीनों मतलब खत्म एक तरह से, तो ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। ये प्रश्न देखो इस, इस साल आ चुका है, यहाँ पे मेंशन है। तो चलो अगला हम लोग देख लेते हैं तेरह के बाद चौदह नंबर प्रश्न। चौदह नंबर प्रश्न है यहाँ पे कि धावन सोडे का रासायनिक सूत्र है। ओके, जो धावन सोडा होता है उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है, आ, देखो जो धावन सोडा होता है उसका रासायनिक सूत्र N A two यहाँ पे देखो N A two C O three, यहाँ पे ये आपका सही हो जाएगा। और इसके साथ मतलब ये देखो ये टेन एच टू ओ भी दिया हुआ है, ठीक है, तो ये बिल्कुल राइट ऑप्शन है, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, ये तो आपके सब गलत हैं, ठीक है। आ, ये आपका सोडियम बाइकार्बोनेट है, ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड है यानी बिरंजक चूर्ण जिसको बोलते हैं, ये एन ए ओ एच ये गलत है, ये ऑप्शन सही है आपका, ठीक है। आ, क्या N A two C O three इसको आप बोल सकते हो, ठीक है, इसको सोडियम आप कार्बोनेट बोल सकते हो। और ये इसके टेन एच टू ओ क्या है ना, इसके साथ मतलब आ, जो जल के मतलब अणु हैं, ठीक है, क्रिस्टल जल के अणु है उनको यहाँ पे दर्शाया हुआ है, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सिंपली आ, जो आ, धावन सोडे होता है उसको हम लोग सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, और जिसका फार्मूला N A two C O three होता है, इसको सोडियम कार्बोनेट बोला जाता है, इसका रासायनिक नाम होता है, तो ये बी ऑप्शन सही हो जाएगा। बाकी चलो चौदह के बाद पंद्रह नंबर प्रश्न देख लेते हैं। पंद्रह नंबर प्रश्न है, आप स्क्रीन पे देख सकते हो आ, कि पेयजल को जीवाणु रहित करने में प्रयोग किया जाता है। जो पेयजल होता है यानी जैसे कुएं वुएं का जल होता है, आप लोग देखे होंगे कुएं के जल में दवाइयाँ डाली जाती हैं उसको शुद्ध करने के लिए जल को, तो वो मतलब गोलियां मतलब मार्केट से आप लाते हो, आप आ, मतलब अब तक नाम सुने होंगे पोटेशियम परमैंगनेट, ठीक है, पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर आपने ऐसा सुना होगा, तो उसका भी हम लोग प्रयोग करते हैं पोटेशियम परमैंगनेट का। लेकिन उसके अलावा ठीक है हम लोग कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड जो ये C A O C L two है, इसको बोलते हैं कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, और इसका सामान्य नाम है बिरंजक चूर्ण, आपने सुना होगा बिरंजक चूर्ण, तो इसका भी प्रयोग किया जाता है, तो ये सही हो जाएगा, बाकी ये ऑप्शन आपके गलत हो जाएंगे। चलो इसके बाद हम लोग सोलह नंबर प्रश्न देख लेते हैं। खाने के सोडे का रासायनिक सूत्र है। ओके, जो खाने का सोडा है उसका रासायनिक सूत्र क्या होता है भाई, सब लोग जानते हो सोडियम बाइकार्बोनेट N A H C O three. इसको हम लोग नॉर्मली जैसे सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इसको पढ़ते हैं सोडियम बाइकार्बोनेट ही है। ये खाने वाले सोडे का फार्मूला होता है, ठीक, इसको आप लोग याद रखिएगा। चलो सोलह के बाद सत्रह नंबर प्रश्न है आ, कि सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है। आ, ओके, सल्फर डाइऑक्साइड, देखो यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड क्या होता है, एस ओ टू, ये हम लोग का होता है सल्फर डाइऑक्साइड, और इसका हमें जलीय विलयन बोला है, तो जलीय विलयन यानी जल में एच हाइड्रोजन आयन होता है, तो जहां हाइड्रोजन आयन आ गया वो क्या हो जाएगा, अम्लीय हो जाएगा, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड का जलीय विलयन होता है तो अम्लीय होता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन का ये फर्स्ट ही ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। चलो उसके बाद हम लोग अगला प्रश्न देख लेते हैं, सत्रह के बाद अट्ठारह नंबर प्रश्न कि एक विलयन का पीएच मान तीन है, विलयन है भाई कितनी बार हम पीछे पड़ चुके हैं कि जिस विलयन का पीएच मान सात से कम हो, ठीक है, सात से क्या हो, कम हो, वो विलयन क्या होगा, वो अम्लीय होगा, और सात से अधिक होगा तो क्षारीय होगा। तो यहाँ तीन क्या है, सात से कम ही है तो वो अम्लीय हो गया, ठीक। चलो यहाँ देखो अम्लीय वर्षा के लिए जल का संभावित पीएच मान है। ओके, ऑप्शन है पाँच दशमलव दो, छः दशमलव तीन, सात दशमलव दो या आठ दशमलव दो। तो देखो ये क्वेश्चन नंबर जो उन्नीस है इसका फर्स्ट ऑप्शन सही है, ये पाँच दशमलव दो। देखो जो आ, मतलब जो अम्लीय वर्षा होती है यानी एक तरह से हम लोग नॉर्मली जो बारिश होती है ना उसका आप लोग आ, देखना उसका पीएच मान आ, मतलब सात से कम होता है अगर लैब में टेस्ट किया जाए तो, ठीक है। इसीलिए आप लोग देखे होंगे आ, जो बैटरिया वैटरिया होती है ना उसमें कहा जाता है कि आप आ, जैसे बारिश का पानी डाल सकते हो, ठीक, और लोग डालते भी हैं, क्यों? क्योंकि वो अम्लीय होता है और बैटरियों में क्या पड़ता है, अम्लीय ही तो एच टू एस ओ फोर तेजाब पड़ता है, और तेजाब क्या होता है, अम्लीय ही तो होता है, तो ही सिंपल यही लॉजिक है, ठीक। तो ये आपका अम्लीय वर्षा के जल का संभावित पीएच मान होता है तो पाँच दशमलव दो। क्वेश्चन नंबर उन्नीस भी हाँ क्लियर हो गया। चलो बीस नंबर देख लेते हैं, ये लास्ट प्रश्न है क्या? नहीं लास्ट नहीं है। बीस नंबर देखो, क्षारक के साथ हल्दी का रंग होता है, 2019 में पूछा हुआ प्रश्न है कि क्षारक के साथ जो हल्दी होती है, हल्दी क्या है, एक ये भी सूचक है, एक प्राकृतिक सूचक है हल्दी। तो क्षारक के साथ जो हल्दी होता है उसका रंग कैसा होता है, पीला होता है, नारंगी होता है, भूरा लाल या अपवर-, अपरिवर्तित रहता है, मतलब आ, कोई उसमें बदलाव नहीं होता है। मतलब एक मान लो क्षारीय विलयन है और इस क्षारीय विलयन में हम लोग हल्दी मिला रहे हैं तो उस हल्दी का रंग क्या होगा, चेंज हो जाएगा कि नहीं होगा। अपरि-, अपरिवर्तित रहने का मतलब कि वही रह रहा है, जैसे मतलब हल्दी का रंग पीला होता है तो पीला ही रह रहा है, वही कहने का मतलब अपरिवर्तित रहना, ठीक। या फिर आ, पीला हो जाएगा, मतलब पीला तो वो कोई मतलब नहीं है, ये तो दोनों ऑप्शन एक ही है एक तरह से देखा जाए तो, और नारंगी हो जाएगा या भूरा लाल हो जाएगा। तो देखिए जो हल्दी है ना उसका क्षारीय विलयन में जो रंग होता है वो बदलकर भूरा लाल टाइप का हो जाता है। तो 20 का जो क्वेश्चन नंबर 20 है इसका सी ऑप्शन हाँ बिल्कुल राइट है। चलो 20 के बाद यहाँ हम लोग 21 नंबर प्रश्न देख लेते हैं। 21 नंबर प्रश्न है कि बेकिंग पाउडर, यानी बेकिंग पाउडर, देखो बेकिंग पाउडर और हमने अभी देखा एक आ, सोडा, आ, बेकिंग सोडा एक तरह से यानी खाने वाला सोडा जिसको जिसको आप मीठा सोडा भी बोल सकते हो, आ, उसका इन, मतलब इन दोनों का फार्मूला एक ही होता है। जैसे N A H C O three, देखो ये N A H C O three ये जो हम लोग नॉर्मली घर पे खाने वाला सोडा होता है, खाने वाला सोडा, आ, खाने वाला सोडा मैं लिख देता हूँ उसका फार्मूला, और ये जो बेकिंग पाउडर होता है इसका फार्मूला, दोनों का फार्मूला ये N A H C O three ही होता है। लेकिन खाने वाले सोडा और ये मतलब बेकिंग पाउडर में बहुत नॉर्मली डिफरेंस होता है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। आ, बाकी यहाँ पे देखो हमें आ, क्या प्रश्न दिया कि बेकिंग पाउडर यानी N A H C O three को गर्म करने में कौन सी गैस निकलती है, सी ओ यानी कार्बन मोनोऑक्साइड या C O two carbon dioxide या ऑक्सीजन या N A two C O three, ये ऑप्शन सही है बिल्कुल सेकंड वाला। आ, देखो आप लोग जैसे घर पे आप लोगों ने सुना होगा पुआ हुआ बनता है ना, तो पुए हुए को फुलाने के लिए ना आ, क्या किया जाता है कि बेकिंग पाउडर का उपयोग किया जाता है। जब यह बेकिंग पाउडर मतलब गर्म होता है यानी जब पुआ पकता है तो उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलती है जो पुए को मतलब फुलाने में मदद करती है, ठीक। तो यही सिंपली इसका यही लॉजिक है। चलो 21 के बाद हम लोग 22 नंबर प्रश्न देख लेते हैं कि प्लास्टर ऑफ पेरिस में कितने अणु क्रिस्टल जल के होते हैं। ओके देखो यहाँ पे हमने लिख दिया है यहाँ पे आ, आ, प्लास्टर ऑफ पेरिस का फार्मूला वो होता है C S O four into one by two H two O, यानी हाफ एच टू ओ। क्लियर। तो यहाँ देखो क्रिस्टल जल के अणु कितने हैं, हाफ है, हाफ एच टू ओ लिखा है, यानी जल के क्रिस्टल जल जो है उसके हाफ अणु है, यानी यहाँ पे हाफ यानी वही आधा, ठीक, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद हम लोग अगला प्रश्न देख लेते हैं, तेईस नंबर यहाँ पे देख सकते हो, जो धावन सोडा होता है उसका रासायनिक नाम है। ओके, 2014, 15, 16 और 22 में प्रश्न ये पूछ चुका है। पे इसी चीज को N A two C O three sodium carbonate बोलते हैं, ठीक है। और इसके साथ हम लोग जल के अणु भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। इसी को हम पढ़ते हैं सोडियम कार्बोनेट, इसका रासायनिक नाम, ठीक है, और फार्मूला N A two C O three होता है। तो ये बिल्कुल राइट ऑप्शन है, धावन सोडा जिसको हम लोग सोडियम कार्बोनेट बोलते हैं, फार्मूला ये होता है, तो ये हम लोग का ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक। चलो तेईस के बाद हम लोग क्वेश्चन नंबर चौबीस देख लेते हैं। एक विलयन में हाइड्रोजन आयन, देखो ये हाइड्रोजन आयन दिया यानी एच प्लस, हाइड्रोक्सिल आयन नहीं दिया, हाइड्रोक्सिल आयन बोलता तो ओ एच माइनस रहता है, ठीक है। तो यहाँ हमें क्या दिया, O H sorry hydrogen ion दिया यानी एच प्लस दिया है, की सांद्रता हमें टेन टू दी पावर, यहाँ पे देखो ये गलत लिखा है, ten to the power minus नौ मोल होगा, ठीक है, नौ मोल है, इस विलयन का पीएच मान होगा। मैंने सिंपली आपको इसका ट्रिक बता दिया कि अगर आ, हाइड्रोजन आयन यानी आ, जो अम्लीय विलयन की अगर हमें सांद्रता दी हुई हो तो सिंपली जो घात में होता है वही पॉजिटिव संख्या में मतलब आंसर होता है, तो यह माइनस नौ है तो नौ आंसर हो जाएगा, ठीक, तो ये ऑप्शन सही हो जाएगा। आ, बाकी ये लास्ट प्रश्न था। आ, इस प्रकार हमने जो अम्ल क्षार और लवण था चैप्टर, इसके सारे के सारे जितने भी इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन थे उनको कर लिया। देखिएगा इससे बाहर आप लोग इस चैप्टर से प्रश्न नहीं पूछेगा, तो आप इसको अच्छे से तैयार कर लेना। बाकी अगर आप चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर लेना। चलो मैं इसी प्रकार की आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.